सद्गुरु श्री ब्रह्म चैतन्य महाराज गोंदव लेकर इनका प्रवचन 31 अगस्त जिस घर में संतोश वहां मैं हूँ जब किसी मनुष्य से मेरी भेंट होती है तो वो कितना सुखी है ये मैं देखता हूँ उसकी अन्य बातें मैं नहीं देखता लेकिन आप सब उसकी धनिकता, विद्या, मान, आदी बातों पर से वो सुखी है या नहीं ये तै करते हैं भगवान के बिना मनुष्य कैसे सुखी होगा? लोगों को धन्वान अच्छे लगते हैं, मुझे गरीब पसंद आते हैं लोगों को विद्वान पसंद होते हैं, तो मुझे अनपढ़ पसंद है ऐसा मेरा सब जक से उल्टा है, परन्तु इसलिए जक के उल्टा मेरे पास संतोश है संतोश कहां और किसमे होता है, इसका मैंने शोध लगाया है मैं समाधान रुपी हूँ, जिसके घर में संतोश समाधान है, वहां मैं हूँ जो मेरा है, पर असमाधानी है, उसके पास रहने में मुझे कश्ट होता है मैं अत्यंत संतोशी हूँ, वैसे ही आप सभी अत्यंत संतोश में रहे, तो बस हुआ आज तक मैंने एक ही साधन किया, किसी का मन नहीं दुखाया और एक नाम के सिवा, दूसरा कुछ भी ध्यान नहीं रखा मेरे पास क्या है वो बताईए, विद्या नहीं, पैसा नहीं, या फिर कलाब ही नहीं, पर सभी पर मैं अत्यन्त निश्कपट प्रेम करता हूं, जिससे मैं लोगों को अपनासा लगता हूं, और सभी को मेरा आधार लगता है दुनिया का स्वभाव मुझे पक्का पता है, इसलिए आज तक मैंने कौन क्या कहता है ये नहीं देखा, मुझे उसे क्या बताना है इतना ही देखा मेरा कहना सुनने के बाद फिर तुम उसे सुनने आते हो, इसके तीन कारण हो सकते हैं एक, मुझे अच्छा कहना नहीं आया होगा इसलिए, दूसरा, तुमें वो समझा नहीं होगा, या फिर तीसरा, बताया हुआ तुम भूल गए होंगे तुम सब मुझसे स्वाभाविक रिती से बात करो, हम अपने घर के लोगों से जिस तरह से बात करते हैं, ठीक वैसे ही, अपने पन से मुझसे बात करो मुझसे कोई भी, कैसे भी और कुछ भी बोलेगा, फिर भी मैं उसे, मुझे जो कहना है, वही बतलाता रहता हूँ मैं जब किसी को बतलाता हूँ, उस समय ये मेरी सुनेगा, तो इसका कल्यान होगा, ऐसा अपने आप मेरे मन में आता है मेरा जो सुनेगा, उसका सच्चा कल्यान होगा, इसका मुझे विश्वास होता है परंतु कल्यान का अर्थ प्रपंच में सुधार ना होकर प्राप्त परिस्थिती में संतोश से रहना ये है मेरे मनुष्य की प्रपंच में मैं मदद नहीं करूँगा ऐसा नहीं परन्तु प्रपंच परमार्थ का प्राण ले ले इतनी मदद मैं नहीं करूँगा ऐसा करने से वो रोएगा उसकी मुझ पर श्रद्धा थोड़ी कम हो जाएगी परन्तु वो जियेगा ये निश्चित और जीने पर आज ना कल वो नाम जरूर लेगा रोगी मरने के बाद उसे दवाई देने से क्या उपयोग? मैं एक बार बीच बो देता हूँ आज ना कल उसका व्रक्ष हुए बिना नहीं रहेगा आज तक मैंने नाम के सिवा दुसरा कुछ बताया ही नहीं जो मुझ से मिलने आता उसके मुख से नाम स्मरन करवाना ये ही मेरा काम जान की जीवन स्मरन जै जै राम